नमस्कार आज मैं बनाओगी यह टेस्टी सा खैल्दी मखाने का रायता जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है तो चली शुरू करते हैं यह मैंने फोले से मखाने इनको तलकर अलग रख दिया है कपोरी में और मखाने में प्लेट में डाल दिये हैं अब इनको हम या तो ओखली में तोड़ ले या ग्राइंडर जार में भी पीश सकते हैं वरना आप बेलन से भी इनको पीश सकते हैं इनको पीश लेना है यह मैंने दही लिया है दही को चमत से फेट लिया है इसमें डाल रही हूं एक चमज नमक बरतबाला नमक है यह और एक चमज डाली है मैंने काली मिर्च पाउडर और अब डाल रहे हैं इसके अंदर मखाने जो कि हमने पीश कर रखे थे और यह मखाने जो हमने थाबत रखे थे वो भी इसके अंदर डाल दिये हैं अब इसमें डाल रही हूं मैं भुना हुआ जीरा ये एक चम्मज के करीब है और ये डाल दें हूं जो तड़का मैंने लगाया था वो लास्ट वे इसके रखी डाल दें है मखाने करायता बनकर तयार है ये हमारा टेस्टी सा मखाने करायता है वो बनकर तयार है और आप भी नवरात्रों में ये मखाने करायता जरू ट्राइ करें ये बहुत एनरजी देता है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें थैंक